mushroom की सब्ज़ी बनाने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है mushroom को वॉश करना, क्योंकि इसमें बहुत सारे डस्ट होते हैं और इतना सॉफ्ट होता है कि धोना बहुत ही मुश्किल होता है इसे। तो हम कैसे इसे वॉश करेंगे? तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी लिया है, यानी खूब गर्म पानी है, नहीं खौलता हुआ पानी है, जिसे mushroom में हम डाल देंगे। और आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं या चाहे स्किप भी कर दें, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन गर्म पानी अगर आप लेते हैं तो उससे अच्छे से धुल जाएगा। तो अच्छे से सॉफ्ट हो रहा है, धुल रहा है, तब तक हम क्या करेंगे, थोड़ा सा लहसुन, अदरक और यहाँ पे हरी मिर्च मैंने लिया है, थोड़ा सा धनिया का डंठल लिया है, इसे क्या करेंगे अच्छे से हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने mushroom को पाँच मिनट के बाद चेक किया है, तो अभी इसको हल्के हल्के हाथ से इसे हम रफ़ करेंगे। हल्के हाथ से करना है, बहुत ज़्यादा मतलब स्पीड में नहीं काम को करना है, क्योंकि mushroom बहुत ही सॉफ्ट होता है, बहुत जल्दी से टूट जाता है, तो टूटे ना, हल्के हाथ से इसे वॉश करिए। तो इतने में क्या होगा ना, जितनी भी गंदगी होगी सारा नीचे बैठ जाएगा और आप देख सकते हैं कितना सारा इसमें कचरा था। इस पानी को हम फेंकेंगे, फिर से उसी तरह से अच्छे से हम धुलेंगे हल्के हल्के हाथ से और थोड़ा सा रफ़ करेंगे ताकि जितना भी गंदगी हो सारा बाहर निकल जाए और हमारा mushroom अच्छे से क्लीन हो जाए। तो दोनों साइड से हमें इसे वॉश करना है, सिर्फ एक ही तरफ से नहीं धुलना है। तो फिर से मैंने अच्छे से इसे धो लिया है, ये हमारा mushroom अच्छे से क्लीन हो गया। आप इसी तरह से वॉश करिएगा तो आपका मतलब mushroom अच्छे से धुल जाएगा। तब काटने के नंबर आता है, इसे हम काटें कैसे, तो आप चाहें एक में चार भाग कर सकते हैं या आप इसमें दो भाग करें। ज़्यादा बड़ी साइज़ हो तो इसमें आप तीन भाग कर दीजिएगा। इस तरह का शेप अगर रखते हैं ना तो mushroom देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। बस इसी तरह से हम इसे कट करेंगे और आप चाहें तो मतलब चार भाग भी करें या फिर दो भाग करें, आपकी चॉइस है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो mushroom को क्या होता है ना, थोड़ा सा बड़ा ही रखेंगे साइज़ में तो ही अच्छा होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये सिंक हो जाता है तो पता नहीं चलता सब्जी मसालों के बीच में। इस चीज़ का भी हमें ध्यान होता है कि मतलब हम किस चीज़ की सब्ज़ी बनाएँ वो दिखना भी चाहिए, तो इसीलिए मैंने इसे बड़े-बड़े पीसेस में रखा हुआ। अगर mushroom की साइज़ ज़्यादा छोटी है ना तो उसे आप कट ही मत करिए, ऐसी सब्ज़ी बना लीजिए। तो अभी हम क्या करेंगे ना, इसे थोड़ा सा मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए इसे थोड़ा मसाले वगैरह ऐड करेंगे, क्योंकि बहुत ही फीका होता है, इसमें कोई अपना स्वाद नहीं होता है। तो इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा यहाँ पे रेड, Red chilli powder मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दिया है, दो से तीन चम्मच यहाँ पे हम डालेंगे दही। दही खट्टी बिल्कुल भी ना होनी चाहिए, नहीं तो स्वाद इसका बहुत ही ख़राब आएगा। फ्रेश दही का इस्तेमाल अगर ना हो तो आप स्किप भी कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच सरसों का तेल डाला है। सरसों का तेल कच्चा है, मैंने पका के नहीं डाला है, इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। सारी चीज़ों को यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता भी डाल दिया था कट करके, और जो यहाँ पे लहसुन और अदरक को मैंने कूट के रखा था मिर्च के साथ ना, उसे भी थोड़ा ऐड कर देंगे इसमें। एक ही चम्मच मैंने डाला है, बाकी का जो बचा हुआ है उसे हम तड़का में इस्तेमाल करेंगे।
इसे हम दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं और ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो अभी हमने यहाँ पे प्याज दो लिया था, दो प्याज को मैंने अच्छे से यहाँ पे बारीक कट कर लिया। आप चाहे इसे थोड़ा सा दरदरा पीस भी सकते हैं मिक्सी में, लेकिन इस तरह से करने से ना ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे सरसों का तेल हम इस्तेमाल करेंगे, उसमें डाला मैंने एक चम्मच जीरा। कुछ खड़े मसाले जो भी हों आपके पास वो डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं जो मैंने डाला वही आप डालें। तो मैंने यहाँ पे जावित्री, तेज़पत्ता, एक चम्मच जीरा, लौंग डाल दिया है और लहसुन अदरक जो मैंने कूट के रखा था मिर्च के साथ उसे डाल देंगे इसमें। इसे थोड़ा सा पका लेंगे ताकि लहसुन अच्छे से पक जाए, कच्चा पन्ना आए इसमें। अब इसमें हम कटी हुई प्याज डालेंगे। कटी हुई प्याज को हम अच्छे से भूनेंगे ताकि अच्छा सा कलर इसमें आ जाए। तो इसको जल्दी से जल्दी पकाने के लिए आप इसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिएगा, तो बहुत जल्दी से हमारा प्याज पक के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने बहुत थोड़ा सा नमक डाला है, सिर्फ प्याज के हिसाब से नमक डाला है। तो मिक्स कर देंगे। आप चाहे इसे ढक भी सकते हैं, ढकने से और जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम ग्रेवी बनाएंगे इसकी, तो इसलिए ज़्यादा हमको इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है। अभी दो ही मिनट में अच्छे से मतलब फूल जाएगा। तब तक हम क्या करेंगे ना, मसाले तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक कटोरी में गर्म पानी लिया है, उसमें थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है, एक चम्मच Garam masala डाल दिया है और एक चम्मच यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। सबको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और इसे रखेंगे साइड में, थोड़ा सा ही फूल जाए। ऐसा करने से क्या होता है ना कि मसाले हमारे जलते भी नहीं हैं और साथ ही साथ मसाले फूल भी जाते हैं। तो इतनी देर में आपने देखा कि मतलब हमारा प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और कलर भी अच्छा से इसमें आ गया है। तो इसमें हम क्या करेंगे, जो मसाले मैंने भिगा के रखे थे ना, इसे डाल देंगे। तो यहाँ पे आप फ्लेम को हम हाई नहीं रखेंगे, स्लो फ्लेम पे इसे हम पकाएंगे। अब इसे हम कवर कर देंगे थोड़ी देर के लिए, नहीं तीस से चालीस सेकंड के लिए धीमी आंच पे पका लेते हैं। तो मसाले को एक बार हम चेक कर लेते हैं मसाले हमारे पके हैं या नहीं। तो मसाले हमारे लगभग पक चुके हैं, लेकिन अच्छे से नहीं पके हैं। तो एक बार इसे हम ढक के फिर से पकाएंगे एकदम स्लो फ्लेम पे। तो अब जाके मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं, एक दूसरे में लटपट भी हो गए हैं, ऑयल भी एकदम से अलग हो चुका है इसका और अच्छा सा कलर भी आ गया, प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। टमाटर ऐड कर देंगे इसमें। आप यहाँ पर टमाटर की प्यूरी भी बना के डाल सकते हो, उससे भी आपकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनेगी। अगर हाइब्रिड टमाटर आपके पास है तो उसको आप पीस के डालिएगा। अगर इस तरह से देसी टमाटर हो ना तो उसे आप पीसिएगा मत, उससे क्या होता है सब्ज़ी बहुत ज़्यादा खट्टी हो जाती है, फिर स्वाद नहीं अच्छा आता है। तो मैंने इसीलिए यहाँ पे पीसा नहीं था, क्योंकि टमाटर जो है ना यहाँ पे देसी मैंने लिया था। तो नमक डालेंगे ताकि प्याज सॉरी टमाटर अच्छे से गल जाए। तो जब भी आप टमाटर डालें तो नमक थोड़ा सा ज़रूर डालिएगा, जिससे क्या होता है टमाटर बहुत जल्दी से गल जाता है। इसे कवर कर देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि सारे मसाले फिर से एक बार अच्छे से पक जाएँ। तो मसाले लगभग पक चुके हैं। अब जो मैंने यहाँ पे मैरिनेट करके रखा था mushroom को, उसे डाल देंगे। डालने के बाद इसे मिक्स करेंगे।
और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आपको जितना रखनी है उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखेंगे, बहुत ज़्यादा पतला रखेंगे। थोड़ा सा पानी इसमें हम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे और ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इससे क्या होगा, कुकिंग प्रोसेस थोड़ा फास्ट भी होती है और कलर भी अच्छा आता है सब्ज़ी में। तो मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है और एक उबाल भी सब्ज़ी में आ चुकी है। अभी क्या करेंगे ना, इसमें दो लहसुन डालेंगे ऐसे ही रखा ही, अब मतलब टोटली ऑप्शनल है, ये घर वालों को पसंद आता है इसलिए मैंने इसमें डाल दिया है। इसे डाल के बस ढक देंगे पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे। और mushroom को पकाने ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि क्या होता है ना, mushroom बहुत ही सॉफ्ट होता है, बहुत जल्दी से गल जाता है। और मैंने इसे गर्म पानी में वॉश भी किया था, इससे और भी सॉफ्ट हो चुका था। तो आप देख सकते हैं हमारी mushroom की सब्ज़ी लगभग पक के तैयार हो चुकी है और लहसुन भी अच्छे से पक चुका है। तो अब गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे। आप यहाँ पे धनिया की पत्ती से और कसूरी मेथी से गार्निश भी कर सकते हैं और इसे सर्व करिए रोटी के साथ, चावल के साथ, पराठे के साथ इंजॉय कर सकते हैं। और मैं उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।
फ्रेंड, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना मत भूलिएगा। और फिर मिलेंगे इसी तरह से नई रेसिपी, तो लिए धन्यवाद।